गाइज आपको पता है टॉबी मैगवायर की स्पाइडरमैन 4 काफ़ी समय पहले बन गई होती है। इसका प्लॉट डिसाइड हो गया था, कौन एक्टर कौन क्या रोल प्ले करेगा ये डिसाइड हो गया था, यहाँ तक कि विलन्स भी कंफर्म हो गए थे, लेकिन किसी रीज़न की वजह से ये कैंसिल हो गई। उसके बाद सीधे हम लोग को टॉबी दिखाई दिए यहाँ पे मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स में स्पाइडरमैन नो वे होम में।
और इसके बाद
टॉबी का एक इंटरव्यू भी हुआ था जहाँ पे उन्होंने ये कहा था कि अभी तो बस शुरुआत है, वो आगे की मार्वल मूवीज़ में हम लोग को दिखाई देंगे। लेकिन सवाल ये आता है कि कौन सी मार्वल मूवीज़, क्योंकि दोस्तों हम लोग बात करें टॉप एवेंजर्स सीक्रेट वॉर की, तो यहाँ पे एक चीज़ तो कंफर्म है, ह्यू जैकमैन आ गए हैं, रॉबर्ट डाउनी जूनियर भी केमियो के रूप में आ ही जाएंगे आयरन मैन के, लेकिन यहाँ पे टॉबी भी दिखाई दे सकते हैं। इन सब के अलावा दोस्तों सोनी का अपना खुद का प्लान है लाइव एक्शन स्पाइडरवर्स बनाने का, जिसकी शुरुआत उन्होंने स्पाइडरमैन अक्रॉस स्पाइडरवर्स, उससे पहले स्पाइडरमैन इंटू स्पाइडरवर्स से कर दी है, जिसकी वजह से दोस्तों आगे जाके लाइव एक्शन बनाने में काफ़ी आसानी होगी। इन सब के अलावा दोस्तों यहाँ पर अब ये खबर आ रही है कि सैम रैमी दोबारा से इंटरेस्टेड हो गए हैं स्पाइडरमैन 4 बनाने के लिए, लेकिन अब ये पहले जैसी नहीं रहेंगी, इसमें बहुत सारे चेंजेस आएंगे। तो क्या चेंजेस होंगे, कौन से विलन होंगे, आज हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों कंप्लीट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग कर दीजिए वीडियो को लाइक और कमेंट करके बताइए आपको टॉम, टॉबी, एंड्रू में से कौन सा स्पाइडरमैन ज़्यादा पसंद है।
कि
साथ ही साथ जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी ComicBook Talks फैमिली का हिस्सा बन जाइए। तो दोस्तों हम लोग शुरुआत करते हैं बिल्कुल नई अपडेट से। अब सबसे पहले हम लोग यहाँ पे समझ लेते हैं कि जो पुरानी वाली स्पाइडरमैन 4 थी उसकी कहानी शुरू होने वाली थी एग्जैक्टली स्पाइडरमैन 3 के इवेंट्स के बाद से। लेकिन यहाँ पे सैम रैमी का कहना है कि जब से मल्टीवर्स का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस हुआ है तब से चीज़ें काफ़ी आसान हो गई है। यानी दोस्तों टाइम जंप भी दिखा सकते हैं, उसके बाद की स्टोरी भी दिखा सकते हैं, थोड़ा बहुत डीएच करके। लेकिन यहाँ पे सवाल आता है कि आखिरकार टॉबी की स्पाइडरमैन 4 की हाइप कैसे बढ़ाई जाएगी, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे सोनी पिक्चर्स अभी एक और स्पाइडरमैन 4 पे काम कर रहा है जो कि ऑलरेडी वर्किंग में आ गई है, जो कि खुद है टॉम हॉलैंड की स्पाइडरमैन 4। और यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात यह है कि उसकी कहानी बिल्कुल अलग तरीके से दिखाई जाएगी और उसमें खुद का एक यूनिक कॉन्सेप्ट है जो कि है वेनम का सिम्बियोट। लेकिन अगर हम लोग बात करें टॉबी के यूनिवर्स की, तो यहाँ पे सैम रैमी ने कहा है कि मल्टीवर्स के सहारे हम लोग उस यूनिवर्स में कुछ भी कर सकते हैं। अब फॉर एग्जांपल अगर हम लोग बात करें मोबियस मूवी की, तो यहाँ पे इनकर्जन की वजह से मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स का जो वल्चर है वो उनके यूनिवर्स में एक तरीके से फंसा हुआ है।
मार
लेकिन इन सब के अलावा अगर यहाँ पे कहानी दिखाई जा रही है तो ये कौन से यूनिवर्स की होगी? क्या ये वही यूनिवर्स होगा जहाँ पे हैरी सर्वाइव नहीं कर पाया था, जहाँ पे गलती ने टोबी ने वेनम सिम्बियोट को एडी ब्रॉक के साथ ही ख़त्म कर दिया था और यहाँ पे सैंडमैन को माफ भी कर दिया था?
और जहाँ क्योंकि
अभी हाल ही में सैंडमैन के एक्टर का कहना है कि हो सकता है कि अगर यहाँ पे स्पाइडरमैन 4 बने तो उनका भी एक छोटा मोटा केमियो हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे सैम रैमी ने एक इंटरव्यू में एक लाइन यहाँ पे क्लियर कर दी है कि वो आगे जाके टोबी के साथ मूवी ज़रूर करेंगे, चाहे वो स्पाइडरमैन 4 हो मार्वल यूनिवर्स में या फिर कोई और मूवी बियॉन्ड मार्वल। यानी कि दोस्तों टोबी और सैम रैमी का कॉम्बिनेशन बहुत जल्दी हम लोग को देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पे 90 परसेंट से ऊपर ऑडियंस चाहती होगी या फिर मेरे हिसाब से 100 परसेंट कि यहाँ पे स्पाइडरमैन फोर ही बने सैम रैमी के साथ, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। अब हम लोग पुराने कॉन्सेप्ट की बात कर लेते हैं कि अगर स्पाइडरमैन फोर बहुत पहले टाइम में बनती तो उसका प्लॉट क्या था। तो दोस्तों यहाँ पे टोबी के अकॉर्डिंग वो अपनी लाइफ से काफ़ी खुश नहीं था क्योंकि उसने अपने दोस्त को खो दिया था। इन सब के बाद दोस्तों वो अपने आप को सुधारने की कोशिश, यानी कि एक तरीके से मूव ऑन करने की कोशिश।
कर रहा था।
अब उस यूनिवर्स में ये दिखाया गया कि आर्ट में भी चली गई हैं, लेकिन यहाँ पे मेरी जेन के साथ उसकी एक डॉटर हुई है। लेकिन इन सब के अलावा मुसीबत ख़त्म नहीं होती है। यहाँ पे एंट्री होती है एक नए विलन की, जो कि है वल्चर। अब ज़रूरी नहीं है माइकल केटन का ही वल्चर हो, जो कि हम लोग ने एमसीयू में देखा है।
अब
ये उनके यूनिवर्स का कोई दूसरा वल्चर हो सकता है जो कि और भी खतरनाक हो, जिसके पास कुछ अलग टाइप की टेक्नोलॉजीज हो। लेकिन इन सब के अलावा दोस्तों यहाँ पे जो नई कहानी आएगी इसमें विलन्स को बदल दिया जाएगा, क्योंकि बात हो रही थी कि स्पाइडरमैन फोर में दो से तीन विलन हम लोग को देखने को मिल सकते थे।
और
अगर यहाँ पे वल्चर का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है तो हम लोग को लिजर्ड तो डेफिनेटली देखने को मिलता है, यानी कि डॉक्टर कॉनर्स। और इनका जो केमियो है वो हम लोग को स्पाइडरमैन थ्री में भी देखने को मिला था जब वो वेनम के सैंपल को टेस्ट कर रहे थे। लेकिन इन सब के अलावा दोस्तों इससे भी भयंकर कहानी ये हो सकती है कि स्पाइडरमैन का म्यूटेशन बढ़ जाए और वो एक तरीके से स्पाइडरमैन की जगह मैन स्पाइडर हो जाए। आप लोगों ने एक एनिमेटेड टीवी सीरीज़ देखी होगी जहाँ पे पीटर पार्कर के अचानक हाथ निकलने लगते थे और ये पूरी तरह मैन स्पाइडर में कन्वर्ट हो जाता था। लेकिन यहाँ पे दोस्तों म्यूटेंट्स का भी इन्वॉल्वमेंट था। आप लोग को पता है स्पाइडरमैन टू में वुल्वरिन का इन्वॉल्वमेंट होने वाला था, लेकिन यहाँ पे कुछ कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पे इस इन्वॉल्वमेंट को हटा दिया गया था। लेकिन अब पूरा पोटेंशियल है स्पाइडरमैन फोर को भी अच्छा बनाने का। यानी दोस्तों ज़रा सोचिए, अगर मल्टीवर्स का कॉन्सेप्ट आ जाता है, हम लोग टोबी की स्पाइडरमैन फोर देखते हैं जहाँ पे एक सिंगल विलन हो, तो ऑडियंस को उतना मज़ा नहीं आएगा। एटलीस्ट दो से तीन नए केमियो होने चाहिए अपनी ऑडियंस को हैरान कर दे।
जो कि
इन सब के अलावा मल्टीवर्स का कॉन्सेप्ट होना चाहिए और यहाँ पे इस मूवी को और अच्छी तरीके से बनाना चाहिए। अब सवाल ये आता है कि पहले टॉम की स्पाइडरमैन फोर आएगी कि टोबी की। तो दोस्तों हम लोग बात करें प्रोसेसिंग की, तो टॉम की स्पाइडरमैन फोर काफ़ी आगे तक प्रोसेस कर दी गई है और यहाँ पे वो पहले ही आएगी डेफिनेटली। उसके बाद दोस्तों हो सकता है टॉबी के स्पाइडरमैन फोर के चांसेस बढ़ जाए, क्योंकि दोस्तों अगर सोनी चाहता है हर एक स्पाइडरमैन से फ़ायदा उठाना तो क्यों नहीं ऐसा करेगा। फॉर एग्जांपल टॉम की स्पाइडरमैन अच्छी तरह चल रही है और अगर ऑडियंस चाहे तो एंड्रू की स्पाइडरमैन थ्री भी आ सकती है। और दोस्तों सेम रूल अप्लाई होता है टॉबी की स्पाइडरमैन फोर के लिए, इसलिए यहाँ पे कोई हैरानी की बात नहीं होगी।
और
बाद में इसी मूवीज़ को कनेक्ट करके एक लाइव एक्शन स्पाइडर्स मूवी बनाई जाएगी जिसमें माइल्स का भी स्पाइडरमैन का इन्वॉल्वमेंट होगा और यहाँ तक कि ग्वेन स्टेसी।
जिस
क्योंकि अभी हाल ही में एक खबर आ रही थी कि यहाँ पे सोनी पिक्चर्स एमा स्टोन को दोबारा अप्रोच कर रही है ताकि वो लाइव एक्शन स्पाइडर वुमन का रोल प्ले कर सके। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये आता है, अगर चलिए मान लेते हैं कि पुराने विलेंस को कंसीडर ना किया जाए, यानी कि ना तो हम लोग को वल्चर दिखाई दे ना ही लिजर्ड। तब यहाँ पे स्पाइडरमैन 4 में ऐसा कौन सा विलन होगा जो कि ऑडियंस के होश उड़ा दे। वैसे सुनने में तो ये सिंपल फैन थ्योरी है, लेकिन अगर ये प्रूव हो जाएगी तो काफ़ी मज़ा आ जाएगा। ज़रा सोचिए, अगर स्पाइडरमैन 4 बन रही है और टॉबी के स्पाइडरमैन का सबसे बड़ा दुश्मन वही टॉबी का स्पाइडरमैन हो जिसके ऊपर वेनम सिम्बियोट हावी हो, लेकिन वो किसी और मल्टीवर्स से आए हो और उसके यूनिवर्स में आके एक तरीके से अटक गया हो। और यहीं पे दोस्तों स्पाइडरमैन वर्सेस स्पाइडरमैन होगा, यानी कि red Spiderman versus black Spiderman जिस पे वेनम सिम्बियोट का सूट हो। तब ज़रा सोचिए कितना मज़ा आएगा। और यहाँ पे दोस्तों पावर का भी अंदाज़ा लग जाएगा।
क्योंकि जहाँ
एक तरफ टॉबी के स्पाइडरमैन पे वेनम सिम्बियोट हावी रहता था, वो काफ़ी तगड़ा तो हो जाता था, लेकिन वो कैलकुलेटिव डिसीजन नहीं ले पाता था। यानी दोस्तों वो पूरी तरह अपने इमोशन से काम करता था। वही अगर हम लोग बात करें ओरिजिनल टोबी की तो वो काफ़ी स्टेबल रहता था। तो यहाँ पे ये देखना पड़ेगा कि इन दोनों की बैटल में कौन जीतेगा। हालांकि इसे इंटरेस्टिंग बनाने के लिए बाद में टॉम और यहाँ तक कि एंड्रू का भी केमियो हो सकता है, लेकिन ऑल टुगेदर हम लोग बात करें यहाँ पे यही विलन की, तो ये काफ़ी परफेक्ट और यूनिक स्पाइडरमैन 4 मूवी लगेगी जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग हो। और इसे जस्टिफाई करने के लिए मल्टीवर्स का कॉन्सेप्ट हो ही है, लेकिन अगर इस मूवी को और अच्छा बनाना है और यहाँ पे भले टॉम नहीं आ रहा है या एंड्रू नहीं आ रहा है, तो यहाँ पे डॉक्टर स्ट्रेंज का केमियो हो जाना चाहिए। और यहाँ पे टॉबी और डॉक्टर स्ट्रेंज टीम अप होंगे और बैटल करेंगे ब्लैक स्पाइडरमैन से। इन सब के अलावा दोस्तों यहाँ पे एक दो विलन और आ सकते हैं जो कि खुद डॉक्टर स्ट्रेंज के विलन हो, जैसे कि मेफेस्टो या फिर नाइटमेयर। हालांकि हम लोग बात करें नाइटमेयर की, एक तरीके से रिजर्व रखा गया है डॉक्टर स्ट्रेंज 3 के लिए।
तो उसे।
लेकिन ये किसने कहा, एक विलन जो एक मूवी में अपीयर हो सकता है वो दोबारा किसी मूवी में नहीं अपीयर हो सकता। एग्जाम्पल है भाई अपना लोकी, और वो तो अब हीरो बन चुका है। लेकिन फिलहाल दोस्तों ये कॉन्सेप्ट काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है और ये मूवी आएगी तो ऑडियंस इसे बिल्कुल पसंद करेगी। तो दोस्तों ये थी एक अमेजिंग अपडेट जो कि रिलेटेड थी टॉबी की स्पाइडरमैन 4 से। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। बस आपकी क्या इस पर्टिकुलर टॉपिक पे अपनी व्यू जरूर कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आप ऐसे सुपर हीरो कंटेंट एंजॉय करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाएगा।